Hello friend, welcome to my channel. गले का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम एक लंबा सा चौड़ा सा बकरम लेंगे। बकरम की लंबाई हमने साढ़े बारह इंच ली है और चौड़ाई हमने ग्यारह इंच ली है। बीच में से बकरम को फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम तीन इंच दो पॉइंट की चौड़ाई नापकर टिक लगाएंगे। अब हमें पाँच इंच की लंबाई नापकर यहाँ पर टिक लगाना है। ऐसे टिक लगाने के बाद स्केल की सहायता से हम दोनों साइड से ऐसे लाइन अप कर लेंगे। ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हम यहाँ तिरछी में एक इंच की ऐसे लंबाई नापकर टिक लगाएंगे और इसे हल्का सा गोल शेप देते हुए लाइन अप कर लेंगे। जिस शेप में फ्रेंड हमने इस लाइन को लाइन अप किया है वहाँ से हमें एक इंच दो पॉइंट की ऐसे लंबाई नापकर टिक लगाना है। फिर यहाँ पर एक इंच दो पॉइंट की चौड़ाई नाप के टिक लगा लेंगे। स्केल की सहायता से हम इसे ऐसे लाइन अप कर लेंगे। अब हम यहाँ से तीन इंच की लंबाई नापेंगे। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक, और स्केल की सहायता से तिरछी में ऐसे लाइन अप कर लेंगे। अब हम स्केल की सहायता से यहाँ से तिरछी में ऐसे लाइन अप कर लेंगे। ये देखिए ऐसे आपको लाइन अप कर लेना है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, यहाँ से हमें डेढ़ इंच की ऐसे चौड़ाई नापनी है और टिक लगानी है। ऐसे टिक लगाने के बाद हम इस टिक को लाइन अप कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, गले की डिज़ाइन को हमने लाइन अप कर लिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो पहले हमें इस लाइन की कटिंग कर लेनी है। इस लाइन को कट करने के बाद अब हमें ये वाली लाइन की कटिंग करनी है। ये देखिए जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने गले की डिज़ाइन की कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। इसे हम इस्त्री की सहायता से कपड़े पे ऐसे चिपका लेंगे और किनारे की साइड से कपड़े को हम हल्का हल्का कट कर लेंगे। दोनों साइड से हमने हल्का हल्का कपड़े को कट कर लिया है। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नए डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, किनारे के साइड से कपड़े को फोल्ड करके हमने सिलाई कर ली है। अब हमें चकोर शेप में कपड़ा लेना है जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों तीन इंच है। कपड़े को फोल्ड करके हम ऐसे डिज़ाइन बनाएंगे और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला देंगे।
बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक सारे कपड़े को फोल्ड करते जाएंगे और किनारे की साइड में सिलाई चलाकर इस डिज़ाइन की हम एक लंबी सी लाइन बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, इस डिज़ाइन की हमने एक लंबी सी लाइन बनाकर तैयार कर ली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। धागे को कट करने के बाद फ्रेंड, डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए डिज़ाइन के ऊपर हम एक बार और ऐसे सिलाई कर लेंगे। यहाँ से धागे को कट करेंगे और किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ऐसे आपको एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। अब हम इस डिज़ाइन को गले की डिज़ाइन में ज्वाइंट करेंगे। तो ये रहा हमारा गले का डिज़ाइन, इसे सीधा करेंगे और यहाँ पर हम अंदर की तरफ ऐसे लगाएंगे डिज़ाइन को। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन को अंदर की तरफ ऐसे लगाकर हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड, हमें यहाँ से एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट कर लेना है। तो ये देखिए, गले की डिज़ाइन में एक साइड में हमने इस डिज़ाइन को लगा लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको दूसरे साइड में भी डिज़ाइन को लगा लेना है। दोनों साइड में डिज़ाइन को लगाने के बाद अब हम इस डिज़ाइन को सूट के कपड़े में ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, सूट के कपड़े में गले की डिज़ाइन को उल्टा करके ऐसे लगाएंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ पर हम सिलाई को स्टॉप करेंगे और धागे को कट कर लेंगे। यहाँ पर हल्का हल्का हमें डिज़ाइन को ऐसे कट कर लेना है। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हम यहाँ से सिलाई चलाएंगे। सिलाई चलाते समय आपको दोनों हाथों से डिज़ाइन को ऐसे परफेक्ट शेप में बैठाते रहना है, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी और आपका डिज़ाइन इजीली बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए फ्रेंड, गले की डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। तो सिलाई के हल्के से बगल में हम एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद डिज़ाइन के कोने की साइड में हम हल्का हल्का कपड़े को कट कर लेंगे। ध्यान रहे आपकी सिलाई कटना हो। अब हमें डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करना है। तो ये देखिए, डिज़ाइन को ऐसे हम अच्छे से फोल्ड कर लेंगे।
डिज़ाइन को ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हमें डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए डिज़ाइन को इस्त्री कर लेना है। तो ये देखिए हमने डिज़ाइन को इस्त्री कर लिया है। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हम यहाँ से सिलाई चला लेंगे। डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से हमारा डिज़ाइन तैयार हुआ है। अब हमें डिज़ाइन में चौड़ी पट्टी को लगाना है तो उसके लिए हमने एक छोटा सा कपड़ा लिया है जिसकी चौड़ाई दो इंच है। दोनों साइड से कपड़े को हम ऐसे फोल्ड कर देंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ से धागे को कट करेंगे और इस चौड़ी पट्टी को फोल्ड करके दो भागों में कट कर लेंगे। हमें मार्केट वाले बटन को भी तैयार करना है तो हमने शर्ट का बटन लिया है। इसे हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे और धागे की मदद से कपड़े को लॉक कर देंगे। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो फ्रेंड बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी बटन बना लेना है। मुझे बड़े साइज में बटन पसंद है तो ये देखिए मैंने बड़े साइज में बटन बनाया है। तो अब हमें क्या करना है फ्रेंड, चौड़ी पट्टी को हमें डिजाइन में यहाँ पर ऐसे लगाना है। दोनों साइड में चौड़ी पट्टी को ऐसे लगाएंगे और ये जो बटन है हम यहाँ पर ऐसे लगा देंगे सुई धागा की मदद से। तो फ्रेंड बटन का जो हमारा साइज है आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा ले सकते हैं। इसी के साथ हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.